असलामों अलेकुम हेलो फेंस वेलकम टू मैंई जहां राज की चेन मैं हूँ जहां आरा उमीद करती हूँ आप सफेरे से जरूर होंगे आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही मज़ेदार ढाबा स्टाइल कड़ाई चिकन की रेसिपी लेकर आए हूँ इसे बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही मज़ेदार का है हाईवे रोड पर जो होता है न ढाबा बिल्कुल वही स्टाइल में मैं आज आप लोगों के साथ कड़ाई चिकन की रेसिपी लेकर आए हूँ इस रेसिपी को एक बार जरूर राए किजिएगा सचमाने फ्रेंट्स बहुती मज़ेदार का बनता है और इसे बनाना बहुत आसान है तो चलिए मज़ेदार की कड़ाई चिकन की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं कढ़ाई चिकन बनाने के लिए मैंने आइरन का कढ़ाई ले लिया है अब मैं आप डाल देती हूं 1.5 ml के करीब सरसो का तेल सरसो के तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे आप चाहें तो इसे रिफाइंड ओयल से भी बना सकते हैं जब तेल अच्छ तरह से भुन जाएगा इसका कलर बिल्कुल वाइट हो जाएगा तो इस तरह से आपको पहले चिकन भुन लेना है तो यहां पर चिकन की अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है अब मैं आप डाल देती हूं 1.5-2 चमज भर कर अध्रक लेसन का पेस्ट को हम चिकन के साथ अब मैं आप डाल देती हूं 1.5 चमज भर कर नमक नमक डाल कर हम अच्छी तरह से चिकन में मिला लेंगे और अब हमें आप डाल देना है 200 ग्राम टामाटर टामाटर को मैंने 2 टुकडों में कट कर लिया है इस तरह से हम 4 तरह फैला कर चिकन की उपर रख लेंगे इसी के सा जया से टामाटर सौफों हो जाता है और इसका चीलका चीलका गाल भी अभी तरह च्छी तरह से तोड़ लेंगे सब्सक्रण को सब्सक्राइब फ्रेज दही, दही मैंने हाँ पर 1500 ग्राम के करीब लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है, और फ्रेज दही का इस्तिमाल कीजेगा, ज्यादा खटा दही का इस्तिमाल नहीं कीजेगा, टामाटर और दही पानी चोड़ेंगे, तो हमें क्या करना है, श्रोप क अच्छी तरह से मिला लेंगे चिकेन के साथ, और मिडियम लो फ्लेम पर प्याज की हम अच्छी तरह से भुनाई कर लेंगे, जब तक इसका कच्छापन चला जाए, उसके बाद हम यहां पर पौडर मसाले आट करेंगे, पौडर मसालों में हमें लेना है, एक चमश धनिया पौडर, एक चमश जीरा पौडर, आधी चमश कसूरी में थी, आधी चमश लाल मिच पौडर, आधी चमश हल्दी पौडर, एक चमश गर्म मसाला पौडर, एक चमश कुटी भी काली मिच पौडर, सभी पौडर मसालों को मैं चिकेन में डाल दूंगी, तो पौडर मसाले दालने के बाद हम चिकेन के साथ इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे स्टोप के लो फ्लेम पर हम इसकी अच्छी तरह से भुनाई करेंगे दो से तीर मिट के लिए ताकि पाउडर मसालों कोई भी कचापन ना रहे तो यहाँ पर देखिए चिकेन की अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है मसाले से तेल छोड़ने लगा है बहुत अच्छी खुजूबी आने लगी है अब मैं हाँ पर डाल देती हूँ पानी एक ग्लस के करीब मैंने हाँ पानी एट किया है और उसके बाद हम अची तरह से इसे मिला लेंगे और इस कड़ाई को लिट से कौबर कर देंगे स्टोप के लो फ्लेम पर हम इसे 20-25 मिनिट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और देखिए उसके बाद हमारा कड़ाई चिकन कितना ला जवाब बन का तयार होगा बीच बीच में इसका लीड हटा कर हमें चमच चलाते रहना है नहीं तो मसाले कड़ाई पर लग जाएंगे तो यहाँ पर जो है ना हमारा कड़ाई चिकन बहुत ही मज़ेदार का बन का तयार होगा सिंपल तरीके से बहुत ही मज़ेदार का बनता है इस रेसिपी को जरूर रहे कीजिए तो लीजे फ्रेंट्स मार्शाला से हमारा कड़ाई चिकेन बिल्कुल बनके तयार है बहुत ही मज़िदार का बनता है आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिए रोटी पराटे के साथ खाईए या फिर खुसका पुलाओ के साथ भी आप इसे सर्फ कर सकते हैं बहुत ही मज़िदार का रेसिपी है सबसे आखिर मैं मैं हाँ पर स्टोप आफ कर दूँगी और हरा धनिया बारी काटकर डाल देती हूँ तो फ्रेंड्स अगर आज की कड़ाई चिकेन की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है आप लोगों के लिए हलफू लगती है तो प्लेस इस वीडियो को लाइक शेर और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरू करते भेजाएए साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भुलिए उससे मेरी वीडियो की नौटिफिकेशन आपके फ़न पर सबसे पहले पहुंचेगी आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे तो चलिए मिलते हैं टने रेसिपी के साथ अपना खयाल रखें और मुझे दौाओं में याद जरूर रखें अल्ला हाफीज